आपके अपने चैनल jogi sir ki pathshala को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि नई वीडियो आते ही आपको नोटिफिकेशन मिल जाए।
में प्लस वन क्लास के मैथ सब्जेक्ट के chapter number 3 trigonometric functions की एक्सरसाइज 3.1 के क्वेश्चन नंबर 3 और 4 को सोल्व करेंगे। बड़े ही इंपॉर्टेंट, बड़े ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। क्या कहता है, a wheel makes 360 revolution in 1 minute. एक मिनट के अंदर एक जो व्हील है वो पूरे 360 रेवोल्यूशन कंप्लीट कर देता, पूरे चक्कर 360 चक्कर काट जाता है, ठीक है, in 1 minute. Through how many radians does it turn in 1 second, मतलब एक सेकंड में ये कितने डिग्री, सॉरी डिग्री नहीं है, रेडियन, कितने रेडियन एंगल घूम जाता है। चलिए बड़ा आसान है। अब हम बात करें 360 रेवोल्यूशन इन 1 मिनट, तो हमें तो एक सेकंड में बताना है। एक सेकंड के निकालते हैं हम solution, revolution, revolution in 1 minute, 1 minute, 1 minute में कितने हैं, 360 रेवोल्यूशन है। अब हमने एक सेकंड में, एक मिनट में कितने सेकंड होते हैं, 60 सेकंड। 1 मिनट का मतलब क्या होता है, 60 सेकंड की अगर हम बात करें, 60 सेकंड में 360 revolution means revolution in, revolution in अगर 1 सेकंड में हमने निकालना है, इन 1 सेकंड 60 से डिवाइड कर देंगे, 360 अपॉन 60 मीन्स एक सेकंड में वो कितने रेवोल्यूशन कर रहा है, 6 रेवोल्यूशन कर रहा है। अब हमने इंट्रोडक्शन में किया था कि एक रेवोल्यूशन कितने रेडियन के बराबर होता है, रेडियन 2 पाई के। हमने पूरा जो एंगल किया था, एक रेवोल्यूशन पूरा किसके बराबर होता है, 2 पाई के बराबर होता है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे angle in one revolution, angle in one revolution that is 2 pi radian है। अब ये तो एक सेकंड में 6 रेवोल्यूशन करता है, तो 6 में बता दीजिए, एंगल इन 6 रेवोल्यूशंस। अगर 6 रेवोल्यूशंस हैं तो 6 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, 6 इंटू 2 पाई रेडियन हो जाएगा। That means हमारे पास आंसर कितना हो जाएगा, 12 पाई रेडियन। ठीक है, बड़ा ही सिंपल था। चलिए नेक्स्ट करते हैं, find the degree measure of the angle subtended. Degree बताना हमने आपके पास, of the angle subtended at the centre of a circle. एक सर्कल है, ठीक है, जिसका ऑफ रेडियस 100 सेंटीमीटर, 100 सेंटीमीटर जिसका मान लीजिए ये हमारे पास है 100 सेंटीमीटर इसका रेडियस है, और by an arc of length, मान लीजिए हमारे पास कोई लेंथ है आर्क की 22 सेंटीमीटर, ये भी 100 हो गया। ये एंगल हमने निकालना है। देखिए हमने जब इंट्रोडक्शन में बताया था if this is L, this is R, this is theta, then theta is equal to हमने बताया था L upon R, arc upon radius, ठीक है, क्या था हमने, उसी से हम निकालेंगे इसका सॉल्यूशन। तो सॉल्यूशन हमारे पास है रेडियस ऑफ सर्कल, जो वैल्यू दी हुई है वो हम लिखेंगे radius of circle that is 100 centimetre, means हमने इसको क्या मान लिया, आर मान लिया। Length of arc, length of arc is how much, 22 centimetre, means L हो गया। Let angle by arc on centre, वो हमारे पास क्या मान लिया हमने, थीटा। अब as theta is equal to L upon R, ये हम कर चुके हैं L upon R, so theta is equal to means radian की बात होती थी हमारे पास, theta upon theta is equal to L upon R radian कीजिए। एल, एल की वैल्यू हमारे पास कितनी है, 22 है, 22 है हमारे पास, 22 बाई 100 रेडियन हमारा क्या आ गया, एंगल आ गया। बट हमने किस में बताना था, डिग्री मेजर में। अब डिग्री मेजर के लिए हमें ये पता है कि 180 degree, 180 degree is equal to pi radian के बराबर होता है, ठीक है। तो अगर हमने 1 रेडियन की वैल्यू बतानी है, 1 radian is equal to 180 upon pi degree, means radian को डिग्री में कन्वर्ट करने के लिए हम 180 अपॉन पाई से मल्टीप्लाई कर देते हैं। चलिए, सो ये बन जाएगा हमारा 22 अपॉन 100 इंटू 180 अपॉन पाई, और पाई की वैल्यू चलिए उसमें नेक्स्ट में रख लेते हैं। तो 22 बाई 100 इंटू 180, 22 बाई 7, 7 कहाँ चला जाएगा, ऊपर, ये हो गया। 22 से 22 कैंसिल, इस जीरो से ये जीरो कैंसिल, 2 फाइव जा 2 नाइन जा, मीन 63 अपॉन 5 डिग्री हो गया इतना। इसको आगे कन्वर्ट करेंगे, 5 से डिवाइड करेंगे, 12 डिग्री तो हमारा कंप्लीट हो गया। 12 डिग्री के बाद हमारे पास बचता है 3 अपॉन 5 डिग्री। इस डिग्री को मिनट में बदलेंगे तो इंटू क्या कर देंगे हम, 60 से मल्टीप्लाई, 5 से कैंसिल करेंगे 12, means 12 degree 36 minute is our answer. ये हमारा इतने डिग्री मेजर आ गया इस आर्क के द्वारा सेंटर पे। तो दोनों ही क्वेश्चन बहुत ही इंटरेस्टिंग थे और बहुत ही आसान थे। चलिए इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ फिर मिलते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।